साथियों, आप सभी को नमस्कार। मेरा नाम Satish Kumar. साथियों, आज का वीडियो बहुत ही ज़बरदस्त होने वाला है। काउज एंड जो है कि सिम्टम्स का जो है बीच कोई बीमारी अगर होता है तो वो बहुत सारे लोगों का कहना होता है कि सर हमें जो है ये विचार आ रहे थे, अब हम ठीक हो गए, लेकिन फिर से आ जाता है हमें, तो इसको बार बार क्यों आ रहा है, तो ये चीज़ हमें परेशान करता है। ये चीज़ जो है ना, मतलब आज के वीडियो में आपको समझने को मिलेगा। चलिए सबसे पहले आज का कोटेशन पढ़ लेते हैं। क्या है कि आज इंसान के दुखी होने का एक प्रमुख कारण यह है कि वह जानता तो बहुत अधिक है पर समझता बहुत कम है। ये कौन लिखे हुए? अरविंद कटोच सर ने लिखे हुए हैं कि ये जो है कोटेशन लिखे हुए हैं दोस्तों। इससे हमें क्या समझने को मिलता है, आज जितने भी इंसान दुखी हैं उसका एक कारण है कि वह जानता बहुत है, नॉलेज उसको बहुत जगह से मिलता है, बहुत चीज़ जानता है, पर समझता बहुत कम है दोस्तों, जिसके कारण से जो है ना ये दुखी होने के कारण है। आप भी कितने वीडियो देखे होंगे बहुत सारे लोगों का, क्या उसको अप्लाई किए हुए उसको समझे हैं बैठ करके बहुत सारा चीज़ को। क्या दोस्तों हम लोग यही गलती करते हैं कि ना कि हम भी कम, हम अपने ऊपर भी लेते हैं इस बात को कि जानते बहुत है लेकिन समझ OCD में जो है कि ना मतलब हम लोग बहुत, हम लोग जानते हैं कि हाथ तो साफ है लेकिन फिर भी जा करके धोते हैं, फिर भी अब समझना होता है कि क्यों जो है कि हम बार बार धो रहे हैं, इस चीज़ पे जो है कि हम लोग काम ही नहीं करते हैं, क्यों धो रहे हैं, इसकी वजह से क्या कारण है जो कि हम कर रहे हैं। तो हम लोग को समझ के ऊपर काम करना बहुत ज़रूरी है। नॉलेज आपको कहीं से भी मिल जाएगी, लेकिन उसको नॉलेज को समझ के एक्शन में लाना, इम्प्लीमेंट में लाना, वो चीज़ मेन चीज़ है ना दोस्तों। तो चलिए आज का वीडियो हम स्टार्ट करते हैं कि वही बहुत सारे लोगों का कॉल आया हुआ है कि सर मुझे जो है ना बहुत बीमारी थी लेकिन कुछ दिन, कुछ दिन में ठीक हो गई, कुछ दिन ठीक हुई, फिर उसके बाद जो है कि हमें जो है कि बीमारी फिर से परेशान करने लगा, फिर से मेरा आत्मविश्वास कम हो गया, फिर से हम जो है कि हमको काम करने में मन नहीं लगने लगा है। तो आज जो हम इसी के बारे में दोस्तों बातचीत करेंगे कि देखिए क्या होता है ना, कोई भी चीज़ का सिम्टम्स होता है, जैसे हम लोग का पेट दर्द करता है, ठीक, तो पेट दर्द करता है तो क्या होता है हम लोग का कि वो सिम्टम्स हुआ, वो काउज, वो काउज नहीं है। मतलब देखिए एक होता है symptoms, S Y M P T O M S, देखिए ये सिम्टम्स है। अब क्या है कि जैसे पेट दर्द कर रहा है वो आपका क्या है दोस्तों, सिम्टम्स है। और जो है कि उनका जो है कि हम लोग दवाई लेकर के उनको दबा देते हैं, ठीक, तो वो क्या हुआ, सिम्टम्स को दबाना, सिम्टम्स को आप दबा दिए, ठीक हो गए, ठीक। अब सिम्टम्स का काउज क्या हो सकता है, पेट दर्द करने का काउज क्या होता है, आप उस दिन देखिए कि हमने क्या खाया जिसके कारण से हमें पेट दर्द होने लगा, ये क्या हुआ, काउज हुआ। आज जो चीज़ खाए हुए हैं वो चीज़ नहीं खाएंगे तो हमारा पेट दर्द नहीं होगा, पेट में गैस नहीं बनेगा। ये क्या हुआ, काउज के ऊपर आप काम करेंगे। जब सिम्टम्स के ऊपर काम करेंगे तो फिर कुछ दिन में होने लगेगा, लेकिन काउज के ऊपर काम करेंगे तो धीरे धीरे वो बहुत जल्दी ठीक हो जाएगा, मतलब जो है कि बहुत नहीं आने का कम चांस है। उसी तरह से OCD के दौरान क्या होता है, आपको सिम्टम्स आता है, आप जो हैं आप जो हैं कि बार बार हाथ धोने का विचार आता है, ये क्या सिम्टम्स है। बार बार ताला चेक इन करने का क्या है, ये सिम्टम्स है। बार बार गॉड को प्रणाम करने, बार बार जो आ रहे हैं वो क्या है, बार बार जो निगेटिव विचार है वो क्या है, सिम्टम्स है, वो सिम्टम्स है। आप आपने क्या किया, सिम्टम्स को ही दबाया हुआ है। कहीं से किसी के वीडियो में कुछ समझ लिए या कुछ कुछ जो है कि आप जान गए कि उससे नहीं डरना चाहिए, आप कुछ दिन तक जो है माइंड का टॉर्चर किए और उसके बाद जो है कि समझे कि बार बार किए तो मन कुछ दिन के लिए शांत हो गया। मन क्या हुआ, कुछ दिन के लिए शांत हो गया, आपको जो है कि नहीं डराने लगा। अब जो है ना आप क्या करने लगे, आप दूसरे कामों में अच्छे से बिजी हो गए, लेकिन काउस तो अंदर में छुपा हुआ ही है ना, काउस छुपा हुआ है अंदर में, तो वो क्या करेगा, बार फिर से रिपीट होके लाएगा, फिर से आपको जो है ना ये काउज क्या है। अब काउज क्या होता है, हमारे दो माइंड होते हैं, जैसे जब भी कोई चीज़ को हम लोग रिपीट बार बार रिपीट करते हैं, ठीक, बार बार रिपीट करते हैं, बार बार रिपीट करते हैं, तो ये हमारे सबकॉन्शियस माइंड में चले जाता है और जिसके कारण से ये काउज यहाँ पर आवड़ता है। इसको कहते हैं कंडीशनिंग। काउज जो है कि माइंड का क्या होता है, कंडीशनिंग बन जाता है। माइंड का क्या हो जाता है, कंडीशनिंग बन जाता है सबकॉन्शियस माइंड के अंदर, जिसके कारण से यहाँ से आपको क्या होगा, थोड़ा दिन के लिए आप सिम्टम्स पे सिर्फ काम किए, हाथ नहीं धोए या उससे ठीक हुए, फिर उसके बाद जो है कि क्या हुआ आपका कन, फिर जो है कि OCD वाले विचार आए, थोड़ा थोड़ा आप इग्नोर करना चालू कर दिए, कुछ कुछ दिन तक तो किए, लेकिन फिर जो है कि आपको ये ऐसा कोई कोई दिन ऐसा कंडीशनर आपको दे दिया आपका माइंड कि आप उसमें उलझ गए। अब उलझ गए तो ये फिर से सारा चीज़ हावी हो गया आपके ऊपर, क्योंकि कंडीशनिंग तो पड़ा हुआ ही है माइंड में ना। इस कंडीशनिंग को जब तक नहीं तोड़ेंगे, जब तक ठीक नहीं करेंगे कंडीशनिंग को, जैसे कि मान लेते हैं कि जैसे हाथ धोने वाले में आता है कि हाथ तो साफ, हाथ एक बार धो लिया आप साफ हो गया, ठीक। कोई कोई घंटों भर जो है कि कल एक लेडीज का कॉल आया हुआ था कि वो बोल रहे थे मतलब घंटों भर हमको स्नान करना पड़ जाता है, तो मतलब क्या उनका माइंड में कंडीशनिंग बन चुका है कि जैसे ही आपका हाथ धोए, हाथ धोए फिर से उनको मन में डर जाएगा हाथ गंदा है, कहाँ गंदा लग रहा है, माइंड में इमेज बनता है। माइंड में इमेज बनने के कारण से सारा चीज़ होने लगता है। जैसे हम एप्पल बोले, कहाँ इमेज बन रहा है, हम तो एप्पल आपको दिखाई नहीं रहे, देखिए माइंड में एप्पल का इमेज बन रहा होगा, एप्पल में इमेज बनने के बाद उसके बाद फीलिंग चालू हो जाता है दोस्तों। तो उसी तरह से क्या होता है कि यहाँ पर नहीं बढ़ाता है, हाथ में कुछ भी आपका गंदा नहीं लगा हुआ है, लेकिन माइंड क्या करेगा कि आपको जैसे ही गंदा का विचार आया, माइंड में गंदा लगा, लगा के हाथों में लगा हुआ जाके धो, उसके बाद नहीं तो कुछ उसमें आपका कुछ नुकसान होने का डर जोड़ देगा।
तो ये कंडीशनिंग पड़ गया, जिसके कारण से जो है ना, इस कंडीशनिंग को तोड़ेंगे तब आप काउज के ऊपर काम कर रहे हैं, मतलब इसके कारण के ऊपर काम करेंगे। आपने कारण के ऊपर काम कर लिया, अब जो है कि तो आपका ठीक हो जाएगा OCD. मेन चीज़ यहाँ है ना कि कंडीशनिंग को तोड़ना, कंडीशनिंग को तोड़ना मतलब क्या, कंडीशनिंग कैसे बनता है, ये ये भी चीज़ को समझ लीजिए। कंडीशनिंग बनने का मतलब क्या है कि कोई भी चीज़ को आप बार बार करते हैं, बाइक चलाते हैं दोस्तों, सिंपल सा एग्जांपल बाइक में है, आप बाइक चलाते हैं शुरुआत में आपको डर लगता है, ठीक, लेकिन जब आप बार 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 प्रैक्टिस करते हैं, बार बार डेली डेली बाइक चलाते हैं, बार बार बाइक चलाते हैं, तो क्या होता है, माइंड के अंदर कंडीशनिंग बन जाता है। एक समय के बाद जो है ना, बाइक को आपको आपने चलाते हैं, आपका सबकॉन्शियस माइंड उसको हैंडल कर रहा था, आप तो गाड़ी बैठे हुए हैं, आपका बॉडी काम कर रही है, ठीक, लेकिन आप कुछ और भी सोच रहे होते हैं, गाड़ी बेफिक्र। आप कभी-कभी ऐसा भी देखे होंगे कि हम सोचे हैं वहाँ जाने का, आप मार्केट में, मार्केट वहाँ जाना है, लेकिन आप बीच में कुछ और विचारों में खोए हुए, लेकिन गाड़ी पे आप अच्छे से बैठ के चले जाते हैं। कौन कंट्रोल कर रहा था? आपका सबकॉन्शियस माइंड कंट्रोल कर रहा होता है। वो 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 क्यों कंट्रोल कर रहा था कि आपने उसको कंडीशनिंग दे दी है कि बार बार चला चला के, चला चला के। शुरुआत में आपको गियर, क्लच, ब्रेक सब पे ध्यान देना होता था, आगे भी देखना होता था, लेकिन आज सब चीज़ नहीं देखना होता है आपको, कंडीशनिंग हो चुकी है माइंड की, बार बार किए हुए हैं। तो उसी तरह से यहाँ बार बार जो निगेटिव विचार किए हैं, बार बार हाथ धोए हैं, बार बार चीज़ जो गलत विचार को सही माने हैं, तो वो कंडीशनिंग बन चुकी हुई, जिसके कारण से क्या हो रहा है कि ये चीज़ आपको हो रहा है। रिलीजियस OCD में उसी तरह के भगवान के बारे में आपने कंडीशनिंग बना ली है कि भगवान सजा देते हैं, सजा देते हैं, सजा देते हैं, तो एक दिन माइंड के लिए सच हो जाता है। जिस तरह से गाड़ी गाड़ी बार बार चलाए तो माइंड के लिए सच हो, गाड़ी इसी तरह से चलता है, गाड़ी गाड़ी इसी तरह से चलता है। उसी तरह से आपको माइंड में कंडीशनिंग बन गया कि भगवान सजा दे देते हैं, लेकिन एक्चुअल में क्या, एक्चुअल में तो कुछ और ही बात है। इस कंडीशनिंग को तोड़ना पड़ेगा। तोड़ने में कम से कम कंडीशनिंग को तोड़ने के लिए आपको जो है ना पहले समझ के ऊपर काम करना होगा। जो हम आप तो जानते तो बहुत सारा चीज़ है, लेकिन आपको जो है कि जानते हैं कि हाथ में गंदा नहीं लगेगा, वो भगवान सजा नहीं देने वाले, लेकिन कंडीशनिंग जो बना हुआ है, कंडीशनिंग बना हुआ है, वो कंडीशनिंग आपका इमोशनल होता है, ये इमोशनल होता है, इसके साथ इमोशन जुड़ा हुआ होता है, इसके साथ जो है कि आपका क्या जुड़ा हुआ था, इमोशन जुड़ा हुआ रहता है, जिसके कारण से क्या होता है कि आपको आप वो अपने तरफ खींच लेता है, वो ज़्यादा पावरफुल। हमारा जो है कि दो माइंड में, सबकॉन्शियस और कॉन्शियस में, सबकॉन्शियस 90% पावरफुल है दोस्तों, 10% ये जो है कि आपका कॉन्शियस माइंड है। इसलिए जो है जो चीज़ सबकॉन्शियस माइंड में चली जाती है ना, वो थोड़ा पावरफुल हो जाती है, वो चीज़ आपको कंट्रोल करने लगती है, वो चीज़ जो है ना आपको जो है कि ना मतलब वो बार बार लाने लगती है। तो लेकिन बदला जा सकता है उसको। कॉन्शियस माइंड जो आपके पास दस परसेंट पावर है, उस दस परसेंट पावर से आप जो है कि नाइन्टी परसेंट पावर को कंट्रोल कर सकते हैं दोस्तों। उसके लिए प्रैक्टिस करना होगा। प्रैक्टिस से सारा काम आसान बन जाता है दोस्तों। तो प्रैक्टिस ही मेन चीज़ है। प्रैक्टिस करेंगे दोस्तों तब जा कर के आप बाहर निकलेंगे। और उस प्रैक्टिस करने से पहले ये चीज़ समझना होगा किस चीज़ का प्रैक्टिस करें, सही डायरेक्शन में क्या सही डायरेक्शन है, सही डायरेक्शन है उससे नहीं डरना। फिर उसके बाद जो है कि मतलब सबकॉन्शियस माइंड के बारे में जानना, माइंड माइंड के बारे में जानना, माइंड किस तरीके से काम करता है। माइंड पेन को छोड़ता है, प्लेजर को जो है कि लेता है, प्लेजर के साथ जो अटैच हो जाता है और जो है कि पेन के साथ अवॉइड करता है वो। तो ये चीज़ कौन समझाएगा, ये चीज़ आपको समझना होगा ना कि आपको अगर जो है कि कुछ अच्छा चीज़ खाने के लिए दिया जाए, जैसे आपको आपको अगर जो है समोसा दिया जाए, इडली दिया जाए, डोसा दिया जाए, ये सब खाने के लिए तो आप खाएंगे। अगर आपको कहा जाए कि फल खा लो, खीरा टमाटर ये सब खा लो, ये सब चीज़ करो, तो फिर क्या बोलेंगे कि अरे ये समोसा सब खा लेते हैं, मतलब क्या वहाँ प्लेजर मिलता है। लेकिन जो हरा सब्जी सब है, जो हरा सब्जी है, फल है, ये सब चीज़ खाने में मन जल्दी नहीं जाता है, क्योंकि मन को मज़ा नहीं आता है। मन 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 जो है मज़ा के पीछे भागता है। लेकिन आपने भी हाथ धो धो करके मन का ऐसा मज़ा बना दिए हैं कि बार बार मन वहीं पर जाता है। वहाँ पर जो है ना मतलब मन को जो है ना अच्छा लगने लगता है। उस कंडीशनिंग को तोड़ना होगा दोस्तों। अगर आप अपने से जो है कि तोड़ पाते हैं तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो आप हमसे चाहे तो दिए गए नंबर पर बात करके कंडीशनिंग को तोड़ सकते हैं। और जैसे कंडीशनिंग को तोड़ेंगे तो आपका सारा दिन के लिए जो बिलीव जो है वो चेंज होने लगेगा दोस्तों। तो आशा करते हैं कि ये वीडियो जो है कि आपको बहुत हेल्प की होगी। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, दूसरे दूसरे ग्रुप में शेयर भी करें। Thank you friends, wish you wealth.